हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग जानेंगे Normal Journey और Twinflame Journey के बीच में अंतर क्या है। ये जानना बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है। एक एक करके मैं पॉइंट बोलूँगी, आपको समझाने का कोशिश करूँगी। धीरे आप सुनो, एकदम फ्री होके समझ में आ जाएगी। ओके, Normal Journey में आप पहले आओगे, मुझे बोलोगे मैम मैं जिससे प्यार करती हूँ उन्होंने थर्ड पार्टी या दो तीन के साथ इन्वॉल्व है, तो मैं क्या करूँ? मेरा उत्तर ये होगी, एक बार उसको समझाओ, ना माने सेकेंड बार उसको छोड़ दो। Point it. Twinflame Journey में मुझे कोई बोले मेरा डीएम एक दो तीन या जो भी है उसके साथ इन्वॉल्व है, क्या करूँ मैम? मैंने बोलूँगी इनर वर्क करो, ये करो वो करो, कर्मा क्लिनजिंग करो, मेडिटेशन करो, बट छोड़ने के लिए नहीं बोलूँगी। पॉइंट it, क्योंकि क्योंकि ट्विन फ्लेम एक दूसरे से भाग नहीं सकते, छोड़ नहीं सकते, इसलिए ये Normal Journey नहीं है। तो मैं उसको बोलूँगी मेडिटेशन करो। कहीं कहीं ये भी बोलते हैं मैम वो मुझे प्रायोरिटी नहीं दे रहा है, अभी भूल गए हैं, थर्ड पार्टी के संग व्यस्त है, मैं क्या करूँ, छोड़ दूँ? नहीं, नहीं छोड़ सकते, मैं उसको नहीं बोलूँगी। बट ये बात Normal Journey में कोई बोलेंगे तो मैं बोलूँगी दोबारा मत सोचो, पूरा छोड़ दो। समझ में आए? Twinflame Journey में आपका डिवाइन मास्कुलाइन जहाँ भी है, जिसके साथ भी है, थर्ड पार्टी में है या वाइफ के साथ, जिसके साथ ही है, डिवाइन आपको छोड़ने नहीं देंगे, आपसे मिला कर ही रहेंगे। ठीक है, मिलने का मतलब शादी नहीं है। बट Normal Journey में आप किसी से मूव ऑन करोगे तो वो वाला जो फीलिंग है ना, अटैचमेंट नहीं रह पा रहे हो, दो एक महीने बाद भूल जाओगे, उससे याद ही नहीं आएगी। Normal Journey में आपका जो specificperson है वो एक बार चले जाएँगे, अब हाँ मैनिफेस्टेशन करके उसको ले आ सकते हो। मैं बोलूँगी जो वो दूसरे के साथ व तीसरे का साथ चले जा रहे हैं तो मत ऐसे पर्सन को मैनिफेस्ट मत करो। बट Twinflame Journey में उसका ट्विन फ्लेम डिवाइन मास्कुलाइन ऐसे करे तो मैंने बोलूँगी मेडिटेशन करो, खुद करोगे तो वो ज़रूर हील होगी और आने पे मजबूर होगी, आएँगे ही आएँगे। मास्कुलाइन के जितने भी थर्ड पार्टी के बेस्ट हो सकते हैं उसका कर्तव्य होता है, बट फेमिनाइन उसका अर्धांगिनी है, हाफ पार्ट है।
Twinflame Journey में divine feminine and divine masculine spiritually five dimension में हस्बैंड वाइफ है, ये ट्रू है, ये सत्य है, बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल ट्रू है। आप मान लो थ्री डी में कोई और है, वो अलग है, बट आप हो, इसलिए तो भेज गए इधर, जैसे कृष्ण जी और राधा मैया स्पिरिचुअली हस्बैंड वाइफ है, ठीक है। Normal Journey में आप इजीली, थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव है, बट इजीली आप सब कुछ पा सकते हो, शादी भी हो सकते हैं। बट twinflame Journey में बहुत सारे इनर वर्क मेडिटेशन करके एकदम परमानेंट यूनियन होंगी ही होंगी, बट इतना तड़पाओ मत, ठीक है। Normal Journey में सोलमेट हो या कार्मिक, उसका बहुत सोलमेट बहुत अच्छे होते हैं, बट सोलमेट का बहुत सोलमेट होते हैं, ठीक है। उसका फ्रेंड सोलमेट होते हैं, उसका आ, मामी पापा जो भी जो भी है सोलमेट होते हैं। कार्मिक में भी था वही है, बट ट्विन फ्लेम एक ही होते हैं, दो बॉडी में अलग रहते हैं, दो बॉडी में, बट होता है एक ही, ठीक है। जो डिवाइन मस्कुलाइन है वो उसका फेमिनाइन को छोड़ के कभी नहीं रह सकती, पागल हो जाएँगे। शिव तांडव सुना है? शिव बाबा ने जब दुर्गा माँ को, पार्वती माँ को नहीं मिले, तब तांडव रचा दिया, तांडव। बाई चांस फेमिनाइन उसको छोड़ देंगे, नहीं छोड़ पाएँगे, बोल रही हूँ, वो पागल हो जाएँगे, पागल, फुल पागल हो जाएँगे, शिव की तरह। शिव तांडव, आप वो स्टोरी सुनना। शिव पागल है गए, पागल हो गए थे सती मैया के लिए, ठीक है, पार्वती जी के लिए। Twinflame Journey में आप इनर वर्क करोगे, सेवन चक्रास करोगे, तो डिवाइन मास्कुलिन का बिहेवियर आप जान पाओगे, क्योंकि आपका जो जो भी इधर हिल होगा उसको आप देख पाओगे, पाओगे ही पाओगे, हंड्रेड परसेंट नहीं, thousand percent sure. Normal Journey में थोड़ा बहुत होते हैं, बट ज़्यादा नहीं होते, वो आपके हिल से वो हिल नहीं होंगे, ठीक है। मैनिफेस्टेशन से आ सकते हैं, बट मैं एक बात बोल रही हूँ, जो अच्छे नहीं है उसको मैनिफेस्टेशन मत करो, लाइफ बाद में बिगड़ जाएगी, ठीक है। शादी करोगे फिर वो भाग जाएगी, ऐसे नेचर की होगी तो, ओके। फेमिनाइन जो है वो जानते हैं उसका कोई कोई फेमिनाइन को बोल रही हो जो जानते हैं उसका मास्कुलाइन कोई कार्मिक के साथ है, उसका वाइफ वाइफ हो सकते हैं, बट फेमिनाइन कभी छीन के नहीं ले, ले आएंगे, क्योंकि वो अनकंडीशनल लव देंगे। वो जानते हैं वो कभी, वो ऐसे भी सोचते नहीं हो सकते, कभी नहीं आएंगे, फिर भी वो प्यार करते हैं। ये है Twinflame Journey. वो छीनने का कोशिश नहीं करेंगे कि उसके डिवोर्स हो जाए, ये हो जाए, नहीं करेंगे। खुद ब खुद डिवाइन मास्कुलाइन आते हैं, मैं खुश नहीं हूँ, मैं ये नहीं हूँ, मैं वो नहीं हूँ। और सचमुच बोल रही हूँ, और जो ट्विन फ्लेम फेमिनाइन जो है उसका भी शादी होगी तो वो Twinflame Journey में है तो वो कर्तव्य करेंगे। वो अधूरापन, वो अधूरापन उसको फीलिंग्स होगी ही होगी। प्लीज़ कमेंट पे लिखो, ठीक है। ऐसे हो रहा है तो डरो मत, फियार भगा दो। जितने फियार आप रहोगे मास्कुलाइन हील नहीं होगी। समाज का नियम तोड़वाने के लिए फेमिनाइन का जन्म हुए हैं। राधा कृष्ण जब प्यार में थे तब राधे मैया को सब लोग कलंकित किए थे, करेंगे ही, बट उन्होंने घबराया नहीं। इसलिए तो प्रेम का पुजारी राधा कृष्ण जी को बोलते हैं, ठीक है। बट Normal Journey में आप कोई मैरिड आदमी को प्यार कर रहे हो, कोई गारंटी नहीं है वो आपके पास आ जाएगी। और ऐसे छीनने का भी कोशिश मत करना, किसी का घर तोड़ने का मत करो। बट जो Twinflame Journey है वो कुछ नहीं करते फेमिनाइन, वो अनकंडीशनल लव देते हैं, ठीक है। और वो कभी तोड़ने का कोशिश नहीं करते, वो जुड़ा हुआ ही नहीं है। वो जो कार्मिक के साथ उसका मास्कुलाइन है ना, वो जुड़ा हुआ ही नहीं है। वो खुद ब खुद तोड़ जाते हैं, खुद ब खुद। आप जब जानते हो ये जो है ये दूसरे के साथ है, ये मैरिड हुए हैं, मैं कभी नहीं पाऊंगी कि नहीं पाऊंगी, मुझे यूनिवर्स जानते हैं, सोच लेती हूँ नहीं पाओगे, आप उसको प्यार कर सकते हो, अनकंडीशनली कर सकते हो, तो you are divine feminine. नहीं कर सकते हो इंतज़ार उसके लिए, शादी भी नहीं किया उसके लिए, तो you are Normal Journey में हो, आप Normal Journey में चल रहे हो, ठीक है। डिवाइन मास्कुलाइन के जो कार्मिक है, माने वाइफ है, उन दोनों को बच्चे को, एक हो या दो बच्चे हो, जो भी हो, आप खुद के बच्चे मान सकते हो, सेक्रीफाइस कर सकते हो उस बच्चे के लिए क्योंकि उसके बच्चे को खुद का बच्चे मान सकते हो, सकते हो तो यू आर divine feminine. उसके बच्चे को मानना इतने इजी नहीं है, दूसरे को बच्चे का मानना, ठीक है। नहीं मान पा रहे हो तो आप ट्विन फ्लेम जर्नी में नहीं हो। आप सेक्रीफाइस कर पाओगे डिवाइन मास्कुलाइन का जो बच्चे हैं, कार्मिक का, थर्ड पार्टी का जो बच्चे हैं, खुद को बच्चे मानने इतना इजी नहीं है। मान लिया तो यू आर फेमिनाइन, उसके लिए शादी नहीं कर रहे हो मास्कुलाइन से, you are divine feminine. But normal journey पे आप सोचोगे क्यों मैं मानूं, उसका बच्चा है, मैं क्यों मानूं, मैं मुझ, मुझे वो शादी नहीं करेंगे। आप नहीं कर पाओगे। एक महीना, दो महीना, एक साल कर लोगे जोर जबरदस्ती, मन को मनाओगे, बट उसके बाद नहीं कर पाओगे, ठीक है। और वो भी नहीं आएंगे, तो आप नॉर्मल जर्नी में हो। आप उसके, आपका डिवाइन मास्कुलाइन को कभी नहीं छीन के उसके मॉम से, उसके वाइफ से, उसके बच्चे से कभी नहीं ले आओगे। आप अनकंडीशनली लव दोगे, so you are divine feminine. नहीं तो आप नॉर्मल जर्नी में हो। जो आपके लिए सात समंदर पार करके भी जिधर भी है वो, कार्मिक के लिए हो, सोलमेट के लिए हो, जिधर भी हो, जब थक जाएगी वो डिवाइन मास्कुलाइन की आप आगे आ जाएंगे, कोई उसको सुकून नहीं दे सकते हैं। तो ये ट्विन फ्लेम जर्नी है। और नहीं आएंगे, एकदम ही चला जाएंगे, तो ये नॉर्मल जर्नी है। नॉर्मल जर्नी में इजीली मूव ऑन दोनों ही कर सकते हैं, बट ट्विन फ्लेम जर्नी में कुछ भी नहीं कर सकते, अलग नहीं हो सकते फेमिनाइन और मास्कुलाइन। क्या कैसे अलग हो सकते हैं? एक ही आत्मा दो बॉडी में, पागल है। कोई एक भी अलग हो जाएंगे तो सब कुछ उल्टा शुरू हो जाएंगे, फिनेंशियल से लेके सक्सेस के लेके फेमिनाइन को भी होगी, मास्कुलाइन को होगी, सब कुछ अंधेरा ही अंधेरा दोनों की होगी। कोशिश करो कट कटिंग करके, कोशिश करो डिवाइन फेमिनाइन मास्कुलाइन छोड़ दो, भूल जाओ, पूरा काट कर दो, आप भी सक्सेस नहीं पाओगे, वो भी नहीं पाएंगे। आप भी फाइनेंशियली ग्रोथ नहीं करोगे, वो भी नहीं करेंगे। आप भी रोगे, वो भी रोगे। हंड्रेड नहीं थाउजेंड परसेंट लिख लो ये बातें। कर झूठ मैं बोल रही हूँ, कभी भी गलती बोल रही हूँ तो कमेंट पे लिखो। राधा बिना कृष्णा अधूरा है, शक्ति बिना शिव अधूरा है, ये मान लो आप, ये जान लो। अच्छे लगे वीडियो तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करना, कमेंट ज़रूर लिखो। मैं रेमेडीज़ बोलती हूँ, कुछ ना कुछ सोल्यूशन आप लोगों को बोल बोलूँगी बोलूँगी, Normal Journey में हो या Twinflame Journey में, ओके? क्योंकि आपको स्ट्रांग बनाना मेरा सोल पर्पस है। और सबसे प्यार करो, सबको अच्छे रहो। वीडियो मैं लेके आ रही हूँ नए नए, और बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, मुझे बहुत अच्छे लगता है, मैं भी अच्छे फील करती हूँ, क्योंकि सबको सब एक साथ चलूँगी तो सबका अच्छे एक साथ होगी। ये जो कमेंट होता है ना, ये बहुत पॉजिटिव वाइब्स देते हैं सबको, ठीक है, मुझे भी देते हैं, सबको देते हैं। ऐसे जुड़े रहो, सबको प्यार करो, फेमिनाइन खुद को स्ट्रांग बनाओ। Normal Journey पे जो मेरा स्वीट सोल है, डिवाइन सोल है, वो भी खुद को स्ट्रांग बनाओ, ठीक है। और जो जो बोला है, जो जो क्वेश्चन है आप पूछो, मैं जवाब दे दूंगी। अच्छे रहो, अच्छे सोचो, एनिमल्स को ढेर सारे प्यार दो। Okay, so tata, bye bye.